नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम Computer के टेस्ट को देखेंगे, किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और आने वाले समय में महत्वपूर्ण है सभी एग्जाम के लिए। और mandi में लगभग 20 क्वेश्चन पूछे जाते हैं Computer से, और नेक्स्ट एग्जाम जो भी होने वाले हैं उन सभी में Computer का एक महत्वपूर्ण चैप्टर है। तो इसमें हम इम्पोर्टेंट 30 क्वेश्चन को देखेंगे जो एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाले हैं। जैसे कि आप पर देख पा रहे होंगे कि यूट्यूब के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है, तो इसको चयन करना है आपको कि कौन सा कथन इसमें गलत है। यूट्यूब के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है। यह एक प्रकार का ऑनलाइन सोशल नेटवर्क है। यह गूगल द्वारा दी जाने वाली सेवा है। इसकी स्थापना 2005 में हुई थी और सर्गी ब्रिन इसके संस्थापकों में से एक थे। कई इससे क्वेश्चन हैं जो कि Vyapam में रिपीट हुए हैं, उन सभी क्वेश्चनों को इसमें सम्मिलित किया गया है। तो इसका अगर हम बात करें तो इसका राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा कि यूट्यूब के बारे में कौन सा कथन गलत आपको छांटना है। तो यह एक प्रकार का ऑनलाइन सोशल नेटवर्क है, बिल्कुल करेक्ट है। दूसरा, यह गूगल द्वारा दी जाने वाली सेवा है, ये भी सही है। इसकी स्थापना 2005 में हुई थी, यूट्यूब की स्थापना 2005 में हुई थी, बिल्कुल सही है। सर्गी ब्रिन इसके संस्थापकों में से एक थे, यह बिल्कुल गलत है। कमेंट कर हमें बता सकते हैं कि यूट्यूब के संस्थापक कौन हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे घरों में उपयोग किए जाने वाले आधुनिक Computer खाली स्थान Computer होते हैं। तो घरों में जो उपयोग किया जाता है वह कौन सा Computer होता है? एनालॉग होता है, डिजिटल होता है, क्वांटम होता है, सुपर Computer होता है। तो सभी लोग जानते होंगे कि डिजिटल Computer का उपयोग किया जाता है, इसका राइट ऑप्शन बी ऑप्शन होगा। नेक्स्ट है, ईमेल के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है। ईमेल के बारे में पूछा गया है, सभी लोग चलाते होंगे। डॉट ओ आर जी एक मान्य डोमेन एक्सटेंशन है। माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक मेल सेवा है। डॉट बी बी सी का पूर्ण रूप ब्लाइंड कॉपी है और ईमेल में प्रयोक्ता का नाम के संवेदनशील नहीं होते हैं। तो इसमें गलत कथन आपको चूज करना है, क्या हो सकता है। तो इसका राइट ऑप्शन हम आपको बता रहे हैं, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा सी, यानी कि बी बी सी का पूर्ण रूप ब्लाइंड कॉपी है, गलत है। इसका पूर्ण रूप क्या होगा आप हमें कमेंट करके बताइए। डॉट ओ आर जी एक मान्य डोमेन एक्सटेंशन है। माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक मेल सेवा है, ये कथन बिल्कुल क्या है, करेक्ट है, ये भी करेक्ट है। और ईमेल में प्रयोक्ता का नाम जो होता है वह संवेदनशील नहीं होते हैं, ये भी करेक्ट है। लेकिन बीबीसी का पूर्ण रूप ब्लाइंड कॉपी होता है, बिल्कुल गलत है। नेक्स्ट है, बताइए कि निम्नलिखित वाक्य में सही है या गलत है। डीजी टाइजिंग टेबलेट एक आउटपुट डिवाइस होता है। आमतौर पर daisy wheel printer dot matrix की तुलना में धीमे होते हैं। तो इसमें से बताना है कि कौन सा कथन गलत है और कौन सा सही है। तो इसका ऑप्शन बी राइट होगा, एक सही है दूसरा गलत है। ठीक है, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि डिजिटाइजिंग टेबलेट जो होता है, टेबलेट के माध्यम से आउटपुट डिवाइस है, उसके द्वारा आउटपुट ग्रहण किया जाता है। आमतौर पर daisy wheel printer dot matrix printer की तुलना में धीमे होते हैं, तो गलत है। तो इस प्रकार से एक सही दूसरा गलत है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम का वैध संस्करण नहीं है? वैध संस्करण नहीं है तो विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम का यदि आपने पढ़ा होगा तो Windows N T, Windows X P, Windows 95 आपने देखा होगा, लेकिन इसमें जो विंडोज 97 है देखने को नहीं मिलता है या अभी वर्तमान समय में नहीं है। तो इस प्रकार से आप ऑप्शन डी लगाएंगे। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा एक एनिमेशन निर्माण प्रक्रिया का हिस्सा नहीं है? एनिमेशन निर्माण की प्रक्रिया का एक हिस्सा नहीं है, लूपिंग, मॉर्फिंग, रेडलिंग और डिजिटाइजेशन। ठीक है, तो इसमें राइट ऑप्शन हो जाएगा डी नंबर, डिजिटाइजेशन जो है एक आउटपुट डिवाइस है निश्चित रूप से, इसमें एनिमेशन के निर्माण प्रक्रिया में हिस्सा नहीं लेता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा एक सीपीयू रजिस्टर नहीं है? सेवन का सी ऑप्शन सही होगा, डाटा डाटाबेस, जो डाटा बस है वह सीपीयू रजिस्टर नहीं है। ठीक है, निम्नलिखित में कौन सा एक सीपीयू रजिस्टर नहीं है, जबकि इंस्ट्रक्शन रजिस्टर, एक्यूमुलेटर, प्रोग्राम काउंटर में आपको देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में सुपर स्क्रिप्ट के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है? तो इसका राइट ऑप्शन सी ऑप्शन होगा, यानी control plus shift plus double plus आप जब करते हैं तो सुपर स्क्रिप्ट शॉर्टकट की का यूज होता है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में पोर्ट्रेट क्या है? पोर्ट्रेट सब लोग जानते होंगे, मोबाइल में भी आता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पेज ओरिएंटेशन। नाइन के इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? पेज ओरिएंटेशन। ठीक है, ओरिएंटेशन। नेक्स्ट है, बताइए कि निम्नलिखित वाक्य सही है या गलत है। वायरस ऑपरेटिंग सिस्टम को नुकसान पहुंचा सकते हैं। वर्म्स आम प्रतिकृति सेल्फ रिफ्लेक्टिंग प्रोग्राम है, लेकिन वे कंप्यूटर सिस्टम को नुकसान नहीं पहुंचा सकते हैं। दस का इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा सी ऑप्शन होगा, एक सही है दूसरा गलत है। तो वायरस जो होता है ऑपरेटिंग सिस्टम को नुकसान पहुंचा सकते हैं, बिल्कुल करेक्ट है। वर्म्स आत्म प्रतिकृत सेल्फ रिफ्लेक्टिंग जो है आत्म जो है प्रतिकृत प्रोग्राम है, लेकिन वे कंप्यूटर सिस्टम को नुकसान नहीं पहुंचा सकते, गलत है। वायरस भी कंप्यूटर को पहुंचा सकता है। तो वायरस से क्वेश्चन, दो क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है। वायरस को अच्छे से आप अध्ययन करेंगे निम्नलिखित में क्या कंप्यूटर का एक गुण है? भावना, जिसे हम इमोशन कहते हैं, अनुभूति, फीलिंग होता है, डिलिजेंस तत्परता और डलनेस यानी कि मध्यस्वायत्तता। तो इसमें आपको बताना है क्या कंप्यूटर का एक गुण है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा आपका इलेवन का सी नंबर, तत्परता एक क्या है, कंप्यूटर का गुण है। वर्तमान समय में अभी जो इंटेलिजेंस का प्रयोग किया जा रहा है उसमें भावनाओं, इमोशन, अनुभूति की बात भी सामने आ रही है। इस प्रकार के अब इंटेलिजेंस कंप्यूटर का उपयोग किया जा रहा है, पर अभी तक कंप्यूटर की जो महत्वपूर्ण गुण है वह तत्परता है, यानी कि बहुत ही शीघ्र गति से कार्य को संपन्न करता है। उसमें भावना और इमोशन जैसी कोई अनुभूति अभी वर्तमान समय में उपलब्ध नहीं है। नेक्स्ट है, लेजर प्रिंटर निम्नलिखित में से किस प्रकार के प्रिंटर होते हैं? सभी लोग जानते हैं कि लेजर जो प्रिंटर है वो लाइन प्रिंटर होता है, बिल्कुल सॉरी गलत, पेज प्रिंटर होता है, लाइन प्रिंटर नहीं पेज प्रिंटर होता है। ठीक है, महत्वपूर्ण गुण होता है लेजर प्रिंटर का, <clears throat> सभी लोग जानते हैं, कई बार रिपीट क्वेश्चन है। निम्नलिखित में कौन सा कथन गलत है इसमें बताना है। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल फाइलों में सी एस वी प्रारूप में सेव किया जाता है और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में रैप टेक्स्ट सेटिंग स्वचालित रूप से अतिरिक्त लंबे टेक्स्ट को अगली पंक्ति में ले जाता है। तो थर्टीन का इसका राइट ऑप्शन सी होगा, ना तो एक ही और ना ही दो ही, दोनों मतलब इसमें गलत है। ट्रांजिस्टर किस पीढ़ी के कंप्यूटर में उपयोग किया गया था? सभी लोग जानते होंगे इसका राइट ऑप्शन सी होगा, यानी कि तीसरी पीढ़ी में किया गया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा कथन गलत है इसमें छांटना है। फिफ्टीन का राइट ऑप्शन सी होगा, न ही एक और न ही दो। ठीक है, डीवीडी डाटा कंप्रेशन तकनीक का उपयोग करता है। डीवीडी कई बार रीड किया जाता है लेकिन केवल एक बार ही राइट किया जा सकता है। तो दोनों कथन क्या है, गलत है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाली स्थान का उपयोग प्रारंभिक कंप्यूटर के इनपुट माध्यम के रूप में किया जाता है। तो किस इनपुट के माध्यम के रूप में किया जाता है इसके बारे में आपको बताना है। पहला है पेपर कार्ड, दूसरा है punch card, vacuum tube, next है इसका ट्रांजिस्टर। इसमें से कौन सा राइट ऑप्शन हो सकता है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा पंच कार्ड। पंच कार्ड का उपयोग प्रारंभिक कंप्यूटरों में इनपुट माध्यम के रूप में किया गया था। ठीक है, पंच कार्ड का उपयोग किया गया था प्रारंभिक कंप्यूटरों में। नेक्स्ट है यहाँ पर पर्सनल कंप्यूटर निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? तो पर्सनल जो कंप्यूटर है वह किसका उदाहरण है? इसका राइट ऑप्शन होगा माइक्रो कंप्यूटर का। पर्सनल कंप्यूटर किसका उदाहरण है? माइक्रो कंप्यूटर का है। निम्नलिखित में से कौन सी सबसे महँगी मेमोरी है? जिसका राइट ऑप्शन होगा महँगी मेमोरी यहाँ पर पूछा गया है, main memory, register, RAM, secondary memory, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा रजिस्टर मेमोरी सबसे महँगी मेमोरी है। इंकजेट प्रिंटर खालिस्तान प्रिंटर है। इंकजेट प्रिंटर क्या है? करेक्टर प्रिंटर है। निम्नलिखित में कौन सा वैध लिनक्स वितरण नहीं है? इसका राइट ऑप्शन होगा डी ऑप्शन होगा लिनक्स एक्स जो है लिनक्स वितरण नहीं है। नेक्स्ट है, पेज के केंद्र में कंटेंट को संरक्षित करने के लिए एम एस वर्ड में शॉर्टकट कुंजी क्या है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा कंट्रोल प्लस ई।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, खालिस्तान कंप्यूटर में सेमीकंडक्टर मेमोरी ने चुंबकीय कोर मेमोरी की जगह ले ली है। सेवन का ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी होगा, यानी कि फोर्थ जनरेशन। ठीक है, नेक्स्ट है एम एस वर्ड में कंट्रोल प्लस एच दबाने पर क्या होता है? एच का मतलब सभी लोग समझते होंगे, इसका राइट ऑप्शन होगा एट का B number, find and replace dialog box खुलता है। ठीक है, तो इस प्रकार के शॉर्टकट की भी पूछा जाता है। एम एस वर्ड में कंट्रोल प्लस एच दबाने पर find and replace dialog box खुलता है। नेक्स्ट है आई बी वी सिक्स में आई पी एड्रेस का साइज क्या होता है? इसका राइट ऑप्शन डी होगा, यानी कि 128 बीट होता है। आप हमारे साथ इसको देते रहें, आप समझ सकते हैं कितने क्वेश्चन आप सही कर पा रहे हैं, इसका आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। एनिमेशन में मार्फिंग की प्रक्रिया है, तो इसका राइट ऑप्शन सी ऑप्शन होगा, एनिमेशन लगातार चलाना। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा वेब सर्च इंजन का कार्य नहीं है? एलेवन का ऑप्शन डी हो जाएगा, सूचना प्रदर्शित करना। नेक्स्ट है निम्नलिखित कथनों में से सही और गलत की पहचान कीजिए। ड्रम प्रिंटर इम्पैक्ट प्रिंटर के एक उदाहरण है। फ्लॉटर का उपयोग वेक्टर ग्राफिक्स को प्रिंट करने के लिए किया जाता है, तो इसका राइट ऑप्शन डी होगा। एक सही है, दूसरा भी सही है, दोनों सही है। ड्रम प्रिंटर इम्पैक्ट प्रिंटर का उदाहरण है और फ्लॉटर्स का उपयोग वेक्टर ग्राफिक्स के प्रिंट के लिए किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है, इसमें छांटना है। थर्टीन का बी हो जाएगा ऑप्शन, केवल टू सही है, यानी कि ऑप्टिकल डिवाइस मेन मेमोरी का उदाहरण है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? फोर्टीन का इसका राइट ऑप्शन डी होगा, यानी कि एक और दो दोनों राइट है इसमें। एम एस पावर पॉइंट दो हज़ार सोलह में स्लाइड सॉर्टर रिव्यू मेनू के अंतर्गत है और एम एस पावर पॉइंट में स्पेलिंग चेक करने के लिए एफ नाइन कुंजी का उपयोग किया जाता है। निम्नलिखित कथनों में से सही और गलत की पहचान करें, तो इसका राइट ऑप्शन बी होगा, एक गलत और दूसरा क्या है, सही है। तो इस प्रकार के महत्वपूर्ण क्वेश्चनों का आज हमने कर लिया है, जो काफ़ी महत्वपूर्ण है, इन्हीं से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.